Hello guys, my name is Saddam Leonardo Kap and welcome to my channel. आज हम बात करेंगे Capacitor की और हमारी जो लेक्चर होगी वो वो बेस्ड है griffiths lecture पे। तो Capacitor क्या होता है इसके बारे में जानेंगे। तो Capacitor की शुरुआत और इसको समझने के लिए हम स्टडी करते हैं पहले कंडक्टर्स की। तो इससे पहले भी हमने बात कर रखा कंडक्टर्स पे और आज हम उसको टॉपिक को नहीं रिवाइज करते हैं। Let us say application on conductors हम दे सकते हैं और यही ओरिजिन है कि हाँ Capacitor की। तो मान लीजिए हमारे पास दो कंडक्टर है, conductor A and conductor B, और हमने क्या किया, कंडक्टर ए पे पॉजिटिव चार्ज डाला और कंडक्टर बी पे नेगेटिव चार्ज डाला, और ये दोनों कुछ एक दूसरे के डिस्टेंस पे। आपको पता है कि जब भी हम कोई कंडक्टर लेते हैं और उस पर चार्ज डालते हैं तो वो चार्ज चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होगी वो कम्प्लीटली सरफेस पे होगी, ठीक है। तो दोनों में सरफेस पे आ गई। तो हमने ये देखा कि हम इसके बीच पोटेंशियल डिफाइन कर सकते हैं। तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या आएगा, V plus minus V minus, V due to positive charge and V due to negative charge is nothing but potential difference is integral negative of R A. मान लेते हैं कि ये मेरा आर बी है, ये मेरा लेटर से आर ए है, तो R B minus R A E dot T L. अब हमारी जो ये ज्योमेट्री है वो बिल्कुल ही कॉम्प्लिकेटेड है। तो हमें पता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड किस तरह से हम निकाल सकते हैं। Electric field is equal to Q, Q is rho times D V over R square and so on, one over four pi epsilon. अब अगर ये ज्योमेट्री, जैसे कि अगर हमारे पास सिलेंडर नहीं है या फिर स्फेयर नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना ये काइंड ऑफ अ नाइटमेयर है। We can not find electric field easily. ये कोई ऐसा वैसा जॉब नहीं कि आप इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल लें। But the thing is very interesting here कि अगर हम इन सब इलेक्ट्रिक इन सब कंडक्टर्स में अगर चार्ज बढ़ाते जाएं तो क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगी, बढ़ती जाएगी। और अगर हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड इंक्रीज करेगा तो देयरफॉर जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो भी इंक्रीज करता जाएगा। अभी तक हमें पता नहीं है कि बेसिकली हम किस तरह की मतलब कि इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे कैलकुलेट करेंगे, but the thing is that is the thing. But एक क्वेश्चन ये आता है कि अच्छा आपके पास किसी भी तरह का कंडक्टर क्यों ना हो, आप कितना ज़्यादा चार्ज डाल सकते हैं, ये बताएं। क्या कोई ऐसा हो सकता है कि हम इन्फिनिट अमाउंट में चार्ज डाल सकते हैं या फिर कुछ इसकी कैपेसिटी है? तो ये कहता है कि अगर आपने चार्ज ज़्यादा डाला तो it means कि इसकी क्या होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ेगी और इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ने की वजह से पोटेंशियल भी बढ़ेगी। तो they are kind of proportion. तो अगर हम इन दोनों का, अगर हमारी electric field is proportional to Q and proportional to V, तो अगर हम Q by we करते हैं तो किसी भी कंडक्टर के हमें क्या मिलती है, Capacitance मिलती है। क्या मिलेगी, Capacitance. Capacitance मीन्स कि जब भी हम किसी कंडक्टर में चार्ज डालते हैं तो वो सरफेस में एक अपने आप को डिस्ट्रीब्यूट कर लेगा। तो ये ये कितनी कैपेसिटी के साथ कि, किसी भी सरफेस में डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है, that is the meaning of capacitance. और ये जो Capacitance है वो डिपेंड करती है साइज पे, इसकी ज्योमेट्री पे डिपेंड करेगी कि ज्योमेट्री किस तरह है, ज्योमेट्री किस तरह की है। तो बेसिकली ये डिपेंड इस पे करेगा कि हमारी साइज कैसी है, इसकी शेप क्या है, और इन दोनों, जैसे कि हमने अभी बात किया कि इनको, इनके बीच को जो है मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव आप दोनों डालेंगे तो इन दोनों के बीच की जो सेपरेशन है वो क्या है।
तो सी क्या है? सी एक ऐसी क्वांटिटी जिसे आप थियोरेटिकली बस एस्टिमेट कर सकते हैं। थियोरेटिकली एस्टिमेट तब कर सकते हैं जब आपको पता है कि किसी की ज्योमेट्री कैसी है, और ये एक एक्सपेरिमेंटल क्वांटिटी है। तो इसका एप्लीकेशन आप जरूर देखा होगा जब आप फैन में देखते होंगे कि एक काइंड ऑफ सिलेंडर टाइप का कुछ है और उस पर दो तार यहाँ से वायर से निकली हुई रहती है, जिसे हम फैन में एक बैटरी की तरह लगाते हैं, ठीक है। बेसिकली वो क्या है, कंडेंसर होती है, उसे हम कहते हैं कंडेंसर, और इन फिजिक्स हम कहते हैं Capacitor. तो सी जो मेजर करते हैं हम वो फैराड में मेजर करते हैं, ठीक है। और फैराड में लोग यूज करते हैं माइक्रोफैराड। माइक्रोफैराड मीन्स होता है ten to the power minus six farad, okay. और या तो फिर हम यूज करते हैं pico farad, which is ten to the power minus twelve farad, ठीक है। इस तरह की यूनिट होती है। तो हम हम जब घर पे यूज करते हैं कंडेंसर पे तो उस पर लिखा हुआ रहता है टू पॉइंट फाइव माइक्रोफैराड। तो अगर आप 2.5 माइक्रोफैराड को Capacitor की खरीदने के लिए जाओगे तो इसकी पावर थोड़ी कम होती है, लेकिन आप वहीं पे 3.4 माइक्रोफैराड अगर लगा तो फैन में तो वाह यार मज़ा आ जाता है। और कभी-कभी हम क्या करते हैं 2.5 माइक्रोफैराड के दो Capacitor खरीद लेते हैं और उसकी वजह से जो स्पीड होती है कम वोल्टेज में भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो मैं जनरली अपने फ़ैन में दो Capacitor यूज़ करता हूँ, और अगर कॉयल, इससे क्या होता है कॉयल भी ख़राब हो जाती है उसकी, तो दो Capacitor ज़रूरी है, यूज़ मत करना। हमारे यहाँ वोल्टेज कम होती है तो देयरफॉर हम ये यूज़ करते हैं। और मैं यूज़ करता हूँ बेसिकली 3.4 माइक्रो माइक्रोफैराड का जो आता है कंडेंसर। तो चलिए ये तो हो गई हमारी जो application है, क्या application in daily life, okay. चलिए आज हम देखते हैं कि बात ये करेंगे इसकी थियोरेटिकल ओरिजिन क्या है, इसकी थियोरेटिकल डिस्क्रिप्शन बेसिकली क्या है और हम किस तरह से कर सकते हैं, किस तरह से capacitance निकाल सकते हैं। तो इसे समझेंगे कैसे? मान लीजिए कि हमारे पास एक शेप है, हमने पहले ही पढ़ रखा था कि इनफाइनाइट शेप, अगर हमारे पास कोई शीट है और उसमें हमारे पास कोई चार्ज है, कुछ चार्ज हमने दे दिया लेट अस से क्यू, तो इसकी सरफेस एरिया कुछ होगी, तो देयरफॉर इसकी वजह से E is equal to होती है, यानी कि चाहे आप अपर जाओ, राइट जाओ या लेफ्ट जाओ, इसकी वजह से हो जाएगी हमारी सिग्मा ओवर टू एप्सिलॉन not. और हमें पता है कि अगर हमारे पास एक शीट है पॉजिटिव की वजह से तो इलेक्ट्रिक फील्ड उसकी क्या हो जाएगी, हमेशा अवे जाएगी उससे, है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड जैसे कि हम निकल रही है। तो ये तो हो गई हमारी चार्ज अगर हमने एक इनफाइनाइट शीट डाला। तो मान लीजिए ये कोई एक फाइनाइट शीट भी है और हमने पहले कहा था इनफाइनाइट शीट के बारे में, तो ये डिपेंड करता है आपके व्यूइंग एंगल पे। तो अगर आप इनफाइनाइट शीट को तो एक बार में देख नहीं पाओगे, तो जैसे जैसे आप ऊपर जाओगे इनफाइनाइट शीट से या फिर राइट की तरफ जाओगे तब आपको वो मिलता है। तो कहने का मतलब ये कि ये kind of a finite sheet है, हम इनफाइनाइट तो बना नहीं सकते हैं, तो उसके लिए भी इलेक्ट्रिक फील्ड मोर और लेस वही आएगा। तो इस पर हमने क्या रख दिया, सिग्मा बाई एप्सिलॉन not. आप जानते हो चार्ज डेंसिटी है, इसको फर्क नहीं पड़ता कि चार्ज क्यू है या नेगेटिव माइनस क्यू है। एक और हम बना लेते हैं शीट, हमारे पास उनके दो शीट होनी चाहिए। तो यहाँ मैंने एक दूसरी शीट बना ली जिसपे हमने नेगेटिव चार्ज यहाँ पे दिया। अब हम नेगेटिव चार्ज कैसे दे रहे हैं इसके बारे में हम कुछ ही मिनट में बात करेंगे।
तो जब भी हम नेगेटिव चार्ज बनाते हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती है, उसके अंदर घुसती भी नजर आती है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि इलेक्ट्रिक फील्ड इधर से भी आ रहा है, इधर से भी आ रहा है, इधर से भी आ रहा है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ भी आएगा। तो हमें आप तीन रीजन मिला, एक वन मिला, एक दो मिला, एक तीसरा मिल रहा है, ठीक है। अब मेरे पास वन टू एंड थ्री रीजन है और देखते हैं कि क्या वन टू और थ्री में इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा। अब आप देख सकते हैं कि हमने same amount of charge negative डाला, तो ये हो गया ई माइनस, ये भी हो गया मेरे ई माइनस और ये मेरा ई माइनस है, ठीक है। तो आप देखते हैं ई माइनस और ई प्लस एक दूसरे को फर्स्ट रीजन में कैंसिल आउट करेगा। थर्ड रीजन में हमें देखने को मिला कि ये भी E plus and E minus का जो डायरेक्शन है वो ऑपोजिट है, देयरफॉर ये कैंसिल आउट करेगा। लेकिन अगर हम इन साइड देखते हैं तो इन साइड में क्या होती है, ई प्लस की भी सेम डायरेक्शन है और ई माइनस की भी हमारे पास सेम डायरेक्शन है। देयरफॉर हमारा ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो क्या हो जाएगा, एड अप हो जाएगा। एड अप होने का मतलब two into E which is two into sigma over two epsilon naught. तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो गया हमारा, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इनसाइड क्या हो गई हमारी, सिग्मा ओवर एप्सिलॉन नॉट हो गई। अब हम क्या करें, Capacitor बनाने के लिए हम दो कंडक्टिंग प्लेट्स को एक दूसरे के आसपास लेके आते हैं विद सेपरेशन डी, और इसमें हम चार्ज डालते कैसे हैं, तो चार्ज डालना बड़ा ही आसान है। इसमें चार्ज डालने कैसे, इस प्लेट को हमने जब जोड़ दिया इस नेगेटिव पॉजिटिव एंड नेगेटिव से, तो क्या होगा, यहाँ से आप अगर मान लीजिए इलेक्ट्रॉन हो रहा है और जब इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकलते हैं तो यहाँ पे क्या होगा, आपको बचेगी कुछ पॉजिटिव चार्जेस, तो पॉजिटिव चार्ज इस तरफ आएंगी। देयरफॉर यहाँ पे इस प्लेट में क्या हो जाएगा, सरफेस पे पॉजिटिव चार्ज जमा होगी और यहाँ पे क्या होगी, नेगेटिव चार्ज जमा होगी, जिसकी वजह से यहाँ पे ये अपना एक इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा होगा। जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा किस पे, सिग्मा ओवर एप्सिलॉन नॉट की जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो पैदा हो जाएगी। तो अभी अभी हमने देखा कि C is equal to क्या होती है, क्यू बाई वी हमने डिफाइन कर रखा है। बट मैंने पहले ही कर दिया कि ये एक डेफिनेशन है कि किसी भी जो ज्योमेट्रिकल शेप है उसमें कितना ज़्यादा चार्ज आ सकता है। तो अच्छा, अगर हमारे पास कुछ इस तरह के प्लेट्स होंगे तो इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड या फिर जो सी है वो कितना जमा हो सकता है। पोटेंशियल डिफरेंस हमने देखा कि नेगेटिव चार्ज वाले से ले लो, ठीक है, नेगेटिव चार्ज वाले से ले लो, फिर positive charge E dot D L. हमने ये पहले कंसिडर कर रखा है कि जो नेगेटिव चार्ज है इसकी वजह से जो इंपैक्ट है वो मान लेते हैं हम कुछ भी नहीं है पॉजिटिव चार्ज पे, ठीक है। ई इज इक्वल टू क्या मिलेगा मुझे, सिग्मा ओवर एप्सिलॉन नॉट, और जो डी एल मिलता है वो हमें क्या हो जाएगा, प्योर डिस्टेंस मिलता है। तो प्योर डिस्टेंस क्या होगा, मान लीजिए ये जीरो टू डी है, ओके, तो ये आपको मिल जाएगा potential difference epsilon naught sigma over epsilon naught times D. तो चलिए हम बात करते हैं Capacitance कैसे निकालेंगे। Therefore C is equal to हम ले सकते हैं क्यू ओवर वी, और हमने अभी भी निकाला है V is equal to sigma over epsilon naught times D. Q को हम ले सकते हैं because sigma is equal to Q over A, therefore Q is equal to मेरी हो जाएगी sigma times A over sigma into D epsilon naught.
सिग्मा सिग्मा हमारी कैंसिल आ गई, therefore C is equal to F A epsilon naught over D, that is the capacitance. और ए क्या बता रहा है, ये बता रहा है कि जो भी आपने इनफाइनाइट शीट टाइप का जो यूज किया है उसकी जो एरिया है वो क्या है, that is the capacitor. तो Capacitor को इन फिजिक्स हम डोनेट करते हैं इससे दो parallel line that is connected with a battery. और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है Energy stored in capacitor. मैंने कहा वाई। देखिए, जब मैंने एक कंडक्टर को लिया और उसे मैं किसी बैटरी से जोड़ देता हूँ, ठीक है, लेट अस सी ये हमारा Capacitor बन गया। अब कंडक्टर में क्या होता है, फ्री चार्ज आपको पता है मूव करती रहती है, ओके। जब आपने कोई बैटरी लिया और जब आप कोई चार्ज डालते हो, मीन्स के बेसिकली इस पर इलेक्ट्रिक फील्ड आता है, तो इसकी जो चार्ज होगी वो क्या होगी, वो मूव कर जाएगी इस तरफ। जब इस पर मूव कर जाएगी तो यहाँ पे क्या हमने देखा, यहाँ पॉजिटिव बन जाएगी, एक तरफ क्या हो जाएगी आपकी नेगेटिव बन जाएगी। तो ये तो जब हम इस पे अलग-अलग चार्ज स्टोर करने की कोशिश करेंगे तो ये इस तरह का एफर्ट तो ढूंढेगा, और जिसे हम कहते हैं पोलराइजेशन भी। तो हम अभी बात नहीं करेंगे पोलराइजेशन पे, बट मोर और लेस ये देखो कि अगर आपको चार्ज स्टोर करना होगा, इस पे काफ़ी ज़्यादा चार्ज स्टोर करना होगा, तो इसके चार्ज क्या होगी, इसकी मूवमेंट होगी। बट इसका जो खुद का न्यूक्लियस है वो तो बोलेगा ना भाई कि तू जितना भी चार्ज मूव किया है वो वापस चले जा, लेकिन you have to work against it. जब तुम इसके अगेंस्ट काम करोगे देयरफॉर वर्क डन क्या हो जाएगी इस पे होगा, तो कितना चार्ज मूव कर रहा है पर यूनिट एरिया। तो अभी हमने यहाँ पे ये किया कि कितना चार्ज आप मूव करोगे, तो अगर हमने छोटा सा पोटेंशियल लगा दिया तो छोटा सा वर्क डन होगा, तो वर्क डन क्या करना पड़ेगा, यानी कि ये तो क्या होगा, फ्लो करता है चार्ज। तो छोटे से चार्ज के लिए डी क्यू के लिए आपकी जो पोटेंशियल है वो कितनी है, therefore D W is equal to, मैंने अभी भी निकाला V is equal to C is equal to Q by V हमने डिफाइन किया, therefore V is equal to क्या हो जाएगा मेरा Q over C times D Q. एक डी क्यू हमने चार्ज मूव किया, देयरफॉर हमने वर्क डन किया वो D, D W with the help of some potential जो कांस्टेंट होगा। हमने यहाँ पे इंटीग्रल कर देना है और इंटीग्रल करने के बाद हमें ये देखा W is equal to half Q square by C. तो इतना ज़्यादा चार्ज इस पे क्या होगी, वो स्टोर होगी इन द Capacitor. अब इसके फॉर्म को हम इसलिए चेंज कर सकते हैं। चेंज करने का मतलब W is equal to half Q square by C, हमें पता है Q is equal to C V, therefore ये जो एनर्जी स्टोर्ड होगी क्या हो जाएगी सी वी स्क्वायर। तो ये एक बहुत इंटरेस्टिंग फॉर्मूला आ गया हमारे पास, सी वी स्क्वायर, या फिर C is equal to Q over V, तो यहाँ आ जाएगा क्यू ओवर वी, तो एक क्यू है ऊपर चला जाएगा डब्ल्यू। तो ये तीनों फॉर्मूला Capacitor में ये बता रहा है हमें कि कितनी जो, जो इसमें कैपेसिटी होगी, कितना जो वर्क डन करना पड़ेगा चार्ज को स्टोर करने के लिए इन द Capacitor. अब हम कुछ कैपेसिटर्स के capacitance निकाल लेते हैं कि इनकी capacitance क्या होगी। मान लीजिए कि हमने एक स्फेरिकल सरफेस बनाया, मान लेते हैं कि हमारे पास जो है एक कंडक्टर, एक स्फेरिकल टाइप का कंडक्टर हो गया और दूसरा एक कॉन्सेंट्रिक, बिकॉज हमें दो प्लेट्स चाहिए, ओके।
तो ये हमारे पास हो गए plate A and plate B, और जो हमारे पास जो कंडक्टर है बेसिकली वो मान लीजिए ये मेरा आर बी है एंड दूसरा जो है मेरे पास आर ए है। हमें निकालना है कि इनके बीच की जो Capacitance होगी वो क्या होगी। ओके, तो आपको पता है कि आप कोई भी चार्ज जो डालोगे वो क्या होती है, तो हमें पता है स्फेयर पे क्या होती है एट द सरफेस। तो सरफेस पे यहाँ पे क्या चार्ज होगी, E for example B is equal to Q over R B squared, और ई ए क्या चार्ज होगी मेरी, Q over R A squared. अब यहाँ जो सेपरेशन इन दोनों के बीच है वो सेपरेशन किस तरह का है, ये जो हमें सेपरेशन दिख रहा है वो बेसिकली क्या होगी, रेडियल सेपरेशन हमें दिखने को मिल रहा है, है ना। तो अगर हमें रेडियल सेपरेशन मिल रहा है तो हमें पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा इसकी पोटेंशियल क्या होगी। तो पोटेंशियल हम कैसे डिफरेंस निकालेंगे, तो इन दोनों के बीच हमने ये कहा कि ए टू बी हमें निकालना है, तो ए टू बी बाहर से हम अंदर की तरफ आ रहे हैं, E dot D L, but ये जो डी एल है वो क्या बनेगा, ठीक है, ये जो ई डॉट डी एल है क्या बनेगा, तो मैंने पहले ही कहा कि ई जो है वो डिपेंड करेगी वन बाई आर स्क्वायर की तरफ वेरी करेगी, और डी एल भी क्या हो जाएगा, बेसिकली जो डिफरेंस है वो क्या आएगा, आर टाइप का है, तो डी आर हमने कर लिया, ठीक है। अब ई इज प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा, क्यू हो जाएगी, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया क्यू, और के लिखना है तो के लिखूं, कोई खास बात नहीं है। देयरफॉर यहाँ हम लिखेंगे K Q one by R square, अगर इसको इंटीग्रल करोगे तो क्या बचेगा मेरा, वन बाई आर होगा, point A to point B. Okay, तो ये मुझे क्या देगा, ये मुझे दे रहा है K Q one over R B minus one over R A. तो that is the interesting thing about the potential. जब हमें पोटेंशियल मिल जाता है तो हम Capacitance किस तरह से निकालेंगे, Capacitance निकालना बड़ा आसान है, C is equal to Q by V, और C is equal to Q by V, तो हमारे पास अगर इनर में पॉजिटिव चार्ज रखा हुआ है तो Q is equal to क्या होगा, sigma times A by V. Okay, अब सिग्मा टाइम्स ए क्या होगा, तो या तो आप इसे लिखें और या तो फिर आप नहीं लिखें। तो मैं ये करूंगा कि सिग्मा टाइम्स ए वी में भी तो आया क्यू, तो वो दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट करेगा, तो हम ये नहीं लिखते हैं। चलो ठीक है, लिख देता हूँ मैं। V is equal to क्या होगा मेरा, K है, K is equal one by four pi epsilon naught, तो फोर पाई एप्सिलॉन नॉट ऊपर जाएगा। एंड अगर मैं इसका एलसीएम लूंगा तो एलसीएम क्या आ जाएगा, इसका एलसीएम वन बाई, यहाँ लिख देते हैं K Q over R B times R A, R A minus R B, है ना। तो ये जो आर ए है इंटू आर बी वो ऊपर जाएगा, over R A minus R B. आप देख सकते हैं कि रेडियस ऑफ ए ज़्यादा ग्रेटर है और रेडियस ऑफ बी क्या है, छोटा है, तो ये तो ऑटोमेटिकली Capacitance क्या आ गई हमारी, कांस्टेंट आ गई है ना, और पॉजिटिव भी आ गई। तो यही एक फंडा है Capacitance निकालने का। तो I hope आपको मज़ा आया होगा। और इसके बाद वाली वीडियो में हम बात करेंगे अगर हमारे पास कुछ नेटवर्क्स हैं तो उसके बीच कैसे कर सकते हैं। सपोज हमारे पास Capacitance एक नेटवर्क में है, ठीक है, तो ये हो गई सीरीज़ में हो गई। कुछ Capacitance हमारी पैरेलल होती है, तो पैरेलल में क्या होगा। सो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें और सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you very much, see you later.